यह कॉंग्रेस के लोग कभी मेरी कब्रखोदना चाहते हैं कभी मुझे साप बुलाते हैं साप तो बगवान शीव की माला है पहला ऐसा प्रधान मंत्री देखा है बेहनों और भाईयों पहला देखा है जो आपके सामने आकर रोता है कि मुझे गाली लग रही है मुझे गाली दे रहे हैं आपके दुख सुनने के बजाए अपना दुखड़ा आपको सुनाते हैं हिम्मत करो मुझे जी मेरे भाई से सिखो मेरा भाई कहता है गाली क्या मैं गोली खाऊंगा इस देश के लिए करनाटक चुनाओ में चुनाओ प्रचार अपने अंतिम दौर में है जिस कारण सभी राजनीतिक दलों ने चुनाओ प्रचार में अपना पूरा दम खम लगा दिया है नैशनल पार्टियों की बात करें तो भारतिय जनता पार्ची और भारतिय राश्रिय कॉंग्रिस के सभी बड़े नेता चुनाओ प्रचार के लिए इस अंतिम दौर में अपने अपने दल को भारी बहुमत दिलाने के लिए रोट शो से लेकर चुनाओ जनसभाएं कर रहे हैं और जनता से रूबरो होने का कोई भी मावकान नहीं छोड़ रहे जहां भाजपा के चुनाओ प्रचार का जिम्मा खुद पीम मूदी ने सभाल रखा है तो वही कॉंग्रेस की नईया को पार लगाने के लिए राहुल गांधी और उनकी बहन कॉंग्रेस महास्चीव प्रियांका गांधी ने चुनाओ प्रचार की बाग दोर थाम रखी है बात अगर करनाटक चुनाओं की जनसभाओं की करें तो पीम मूदी से लेकर प्रियांका गांधी और कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष मल्लिकारजुन खडगे के बयान नाशनल मीडिया से लेकर इंटरनेट पर ट्रेंड कर रहे हैं कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष का पीम मूदी को जहरीला साप वाला बयान जहां ट्विचर पर ट्रेंड कर रहा है तो वहीं पीम मूदी का कॉंग्रेस के गाली का पिटारा और खडगे के बयान के पलटवार में दिया गया बयान साप तो भगवान शिव की माला है ट्रेंड कर रहा था मेरे शिव तो आप है जनता जनार्दन है इसलिए इनकी इस गाली को भी मैं सीर माथे पर लेता हूँ ये गाली देते रहें लेकिन आपको याद रखना है इबारिया अंदिर्धारा बहुंबद्दा बीजेपी सरकारा तो वहीं इन सभी को पचारते हुए प्रियंका गांधी का एक बयान तेजी से वाइरल हो रहा है इस बयान में प्रियंका गांधी ने 91 बार पीम मूदी को गालिया देने वाले बयान पर करारा जवाब दिया प्रियंका ने कहा कि सारवजनिक जीवन में इस तरह के हमलों का सामना तो करना ही पड़ता है पीम मूदी को मेरे भाई से सीखने की ज़रूरत है जो देश के लिए गाली तो क्या गोली भी खाने को तयार है प्रियंका ने पिया मोदी पर पलटवार करते हुए कहा कि मैंने कई प्रधान मंतरी देखी है लेकिन पहला ऐसा प्रधान मंतरी देखा है जो लोगों के सामने आकर रोता है कि मुझे गाली दी जा रही है आपके दुख सुनने की बजाए अपना दुख सुनाते हैं एक लिस्ट बनाई है अरे आपके दुखों की लिस्ट नहीं है वो आपकी समस्याओं की लिस्ट नहीं है वो यह लिस्ट नहीं है कि किसानों की क्या समस्या है हमें क्या करना वो यह लिस्ट है कि मोदी जी को कितनी बार किस ने गाली दी है कम से कम एक पन्ने पर फिट तो आ र प्रियंका गांधी ने प्रधान मंत्री मूदी पर ये पलटवार करनाटक के बागल कोट की चुनावी रैली के दौरान किया था। बहरहाल राजनीतिक पार्टियों और उनके नेताओं द्वारा जन सभाओं में ऐसे बयान तो सामने आते रहेंगे। लेकिन अहम बात ये है कि क्या जनता इन सब बयानों से इतर हट कर प्रदेश के लिए सरकार का चुनाव करेगी या इन राजनीतिक जुमलों में फसकर ठगी का शिकार हो जाएगी। खैर ये तो आने वाली 13 मई को चुनावों के परिडाम के साथ ही साफ हो पाएगा। फिलाल इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्षिन में अपनी राज़ जरूर बताएं। देश और दुनिया की बागी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर की यूटीव चानल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलें।